पब्लिक टीवी आपकी आवाज लखीमपूर जा रहे राजिस्थान के पूर्व डिप्टी सीम और कॉंग्रेस नेता सर्चिन पाइलेट को मुरदबाद सर्क्टिट हाउस में करीव सवाद चार घंटे नजर बंद रखा गया बुद्वार रात 11 बचकर 20 मिनट पर उन्हें पूलिस की गाड़ी में बठा कर दिल्ली भीजा गया जाते समय पाइलेट ने कहा कि ना तो उन्हें लखीमपूर जाने दिया गया और ना ही मुरदबाद में ठहजने की अनुमती दी गई आचारे प्रमोद किश्णम ने कहा कि प्रदेश में लोक्तंत की हत्या हो रही है सचिन पाइलेट और कॉंग्रिस नेता आचारे प्रमोद किश्णम के दिल्ली से लकहिमपूर के लिए निकलने की जानकारी मिलते ही अम्रोहा के गज्रॉला से लेकर मुरदबाद तक हाईवे पर फुलिस की मुस्तेदी बढ़ा दी गई गज्रॉला और जोया टोल पलाजा पर पूर्स की मौजूदगी के बाद भी सचिन की गाड़े आगे बढ़ती चली गई लेकिन जैसे ही उनकी गाड़ी मुरदबाद रामपुर की सिवा परिस्तित मुणा पंडे टोल पलाजा पर पहुँची तो शाम साथ बजे उन्हें मुरदबाद के सरकेट हाउस में नजर बंद कर दिया गया उनकी गाड़ी दाखिल होते ही सरकेट हाउस का गेट बंद कर दिया गया इससे भड़के कॉंग्रेसी सरकेट हाउस के गेट पर धरने पर बैठ गए और सरकार विरूदी नारेबाजी करने लगे रात करीब ग्यारा बजकर बीस मिनट पर फाइलेट और प्रमोज कुष्णम को पुलिस की गाड़ी से बाहर लाया गया जो दिल्ली की उर बढ़ गई मुझे हैं SARAH आपअ पर रह दिया किया है तो ने कि हम को आगे जाने के पर मिस्यमिल इ records है और हम को आप रोका करा था, है कि अन्यार उंन अड़ी डारी संकते है और ना मुझे हर छेले लें इसनों सब्सासन कुलुस ने मुझे कहा है कि कि आगे से पर्मिशन उन्पनी मली है और सरकान इनने लिए लिए कि इतना घंटे उनके आप यहां टेटेंड रहे हैं कई घंटे रहे हम लोग हमको मुरादबाद पर हाईवे पर लोग कर यहां लेकर आई जित अब आपके अगली रड़न नहीं ते क्या रहेगी ना तो हमको और ना ही मुझे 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 मराधबाद में रहने के नोर्था अ लेकर यहां महां कितनी दे़र आप फिलाल अभीब है आप लोगों का कई घंटे से हमको होग antibiotic किया हुआ था क्किया हुआ और किसी भी कीमत पर लखीवे फिलाले की इजाज़त हमें नहीं दी गई अब पुलिस की कस्टडी में वापस दिल्ली जाने को मज़ूर किया जा रहा है सचिन पाइलेट साथ सरकारी गाडी में है हम लोग पुलिस कस्टडी में दिल्ली वापस जा रहे हैं क्योंकि किसी भी कीमत पे लखी पूर जाने की जाज़त नहीं है अचार जी यूपी सरकार क्या कही न कहीं दबाव में है जिसकी वज़ा से आपको वापस भेजा जा रहा है उत्तर प्रदेश में लोगतंत्र नाम की चीज नहीं रह गई है और उत्तर प्रदेश में लोगतंत्र की हत्या सरयाम हो रही है और गुनागारों का पक्ष दिया जा रहा है। मैं योगी आदितनाजी से आजरे करूँगा कि वाप्ने दिल आखना दोले तांत्रिक मूल्यों की रक्षा करें।